Hello everyone and welcome back to SR PAY stories, जहां मैं आपके साथ हुए क्रीपी इंसिडेंट सुनाता हूं। सो अगर आपको भी अपनी स्टोरी मुझे सबमिट करनी है then please go down in my description, जहां मैंने एक ईमेल आईडी भेजी है एंड आप इस फॉर्मेट को यूज़ करके अपनी स्टोरी मुझे भेज सकते हैं। वेल, आज की स्टोरी भी मेरी ही है। ये चीज़ मेरी मम्मी के साथ हुई थी एंड इस स्टोरी को समझाने के लिए मुझे तुम्हें थोड़ा सा बैकड्रॉप देना पड़ेगा। सो, पिछले साल तक हम किसी और घर में रहते थे। ये घर बहुत ही ज़्यादा पुराना था और जो उसके ओनर थे वो अब नहीं रहे। सो, मैं और मेरी फैमिली वहाँ पर एक केयर टेकर जैसे रहते थे। पूरा का पूरा घर हमारे पास ही था, लेकिन हमें उस घर की बैकग्राउंड स्टोरी नहीं पता थी। हम लोग ओनर को तो जानते थे और हम उनके बच्चों को तो जानते थे, पर हमें ये नहीं पता था कि घर में क्या हुआ था। सो, ये घर ऐसा था, वहाँ पर मेन डोर था, मेन डोर से अंदर आते हैं तो बेडरूम आता है, बेडरूम से अंदर जाकर एक और डोर था जो कि बाहर के लिए लीड करता था और उसके बगल में ही एक बहुत ही लंबी सीढ़ी थी जो कि ऑब्वियसली बात है छत में जाती थी। फिर सीढ़ी के बगल में मेरा वाला कमरा था और उसके लेफ्ट साइड में एक और कमरा था और सीढ़ी और कमरों के बीच में एक बाथरूम था। जो मेन डोर के पास में बेडरूम था उसके लेफ्ट साइड में हमारा किचन था और बस इतना ही था ये घर। अगर मैं इस घर को तुम्हें समझाऊं तो ये काफ़ी ज़्यादा पुराना घर था। टाइम रेफरेंस के हिसाब से जब अमिताभ बच्चन नया नया मूवीज़ में आया था तब का था ये घर। सो ऑब्वियसली बात है कि इतना पुराना घर होने की वजह से और कई साल से वहाँ कोई नहीं रहता था, इसलिए भी इस घर को मेंटेनेंस की ज़रूरत थी। सो, ईंटें टूटती थी वहाँ पे, पेंट निकलता था वहाँ से, वहाँ घर में पानी का कनेक्शन नहीं था, दरवाज़ों से आवाज़ें आना, खिड़कियों से आवाज़ें आना, हमारे घर के आसपास बहुत सारे पेड़ भी थे। So it was an old house, पर जो वहाँ की वाइब थी, घर की जो वाइब थी, इन सारी चीज़ों की वजह से वो भी काफ़ी ज़्यादा पुरानी और काफ़ी ज़्यादा हॉरिफाइंग थी। पर क्योंकि अब हम लोग वहाँ पे कई महीनों से रहने लगे थे तो अब हमें वहाँ से डर नहीं लगता था। फिर भी जितने भी मेरे दोस्त थे वो भी जब भी मेरे घर आते थे तो उन्हें देख कर ही ऐसा लगता था कि हाँ इस घर में कुछ ना कुछ तो है। But again at this point हमें कुछ नहीं पता था, तो it did not scare us. अब हम आते हैं मेन स्टोरी पर। अब क्या हुआ कि एक दिन मेरी मम्मी जब हमारे साथ रह रही थी तो उन्हें एक अचानक से अजीब सा सपना आया। मेरे मम्मी और मेरे पापा बाहर वाले बेडरूम में सो रखे थे और मैं और मेरा भाई अंदर वाले बेडरूम में सो रखे थे। तो उस पूरे दिन मेरी मम्मी मुझे यही बोल रही थी कि मुझे कुछ अच्छा सा नहीं लग रहा है, मेरे को अजीब से विचार आ रहे हैं, उन्हें अजीब अजीब से थॉट आ रहे थे उस पूरे दिन। तो वो शाम को मंदिर गई थी। मेरी मम्मी भगवान में काफ़ी ज़्यादा बिलीव करती हैं एंड I think हमारे घर में सिर्फ वो ही भगवान में बिलीव करती हैं, तो कहीं ज़्यादा टाइम पे ना मंदिर चले जाती है जब भी उन्हें अजीब सा लगता है। तो, तो मेरी मम्मी भी शाम को मंदिर गई, मेरा भाई भी उनके साथ मंदिर गया था और वो मंदिर से वापस आ गई। तभी उन्होंने मुझे बताया कि उन्हें कुछ अजीब सा महसूस हुआ घर में। But me being the cynical me, I did not believe in her. So normal routine पर आ गए हम लोग, हमने खाना खाया, हम लोग बातें करने लगे और उसके बाद हम लोग सो गए। अब उस टाइम पे हमारे पापा घर में नहीं थे, तो मेरी मम्मी बाहर अकेले में सो रही थी। इतना ज़्यादा दूर भी नहीं थे कमरे, तो इट वॉज क्वाइट कंफर्टेबल। ऐसा नहीं था कि अगर मम्मी हमें बुलाती तो हमें सुनाई नहीं देता, तो इसीलिए मम्मी अपने वाले कमरे में और मैं मेरे भाई अपने वाले कमरे में सो रखे थे। अचानक रात के तीन बजे के आसपास मेरी मम्मी को कुछ आवाज़ आई। मेरी मम्मी अपने बेड से सीधा उठी और क्योंकि अंधेरा था तो उन्होंने सुनने की कोशिश करी। उन्होंने बहुत ही ज़्यादा फोकस करके कुछ सुनने की कोशिश करी, पर वो आवाज़ उन्हें दोबारा नहीं आई। तो वो सुनती रही, सुनती रही, सुनती रही। उन्होंने कुछ आवाज़ नहीं निकाली खुद से भी, लेकिन हर एक चीज़ जो हमारे घर के पास में थी It like रात में उसे सुन के तुम्हें भी डर लग जाएगा, क्योंकि पेड़ इतने सारे थे उस घर के आसपास, तो बहुत ज़्यादा हवा चलने पे भी ना आवाज़ें आती थी पत्तों की। और फिर जैसे मैंने तुम्हें बताया कि पुराना वाला वुड था उन दरवाज़ों में, तो उससे भी आवाज़ आती थी क्रीक की। तो क्या हुआ, मेरी मम्मी को लगा कि जो ऊपर वाला दरवाज़ा है, हमारे छत का जो दरवाज़ा है, उससे आवाज़ आ रही है। अब वो दरवाज़ा कैसा था, it was like two way, पहला तो जाली वाला और फिर एक वुडन था, ठीक है। वुडन वाला दरवाज़ा तो ढंग से बंद हो जाता था, लेकिन जो जाली वाला लकड़ी का दरवाज़ा था वो कभी भी फुल क्लोज नहीं होता था। तो जब भी हवा तेज़ चलती थी या कुछ होता था तो उसमें ना लकड़ी की क्रीक होने की आवाज़ आती थी, क्योंकि वो बार बार दीवार से लगता था या फिर अंदर वाले दरवाजे से लगता था। तो मेरी मम्मी ने यह सोचा कि अच्छा ऊपर से आवाज़ आई है, कोई बात नहीं, मैं सो जाती हूँ वापस। मेरी मम्मी वापस सोने गई, तो जैसे ही उनकी आंख लगने वाली थी, उन्हें दोबारा से एक अजीब सी आवाज़ आई। अब इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, मैं तुम्हें इस बेडरूम के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पर एक बेड है, जैसे इमेजिन this thing कि इस वे में हमारा बेडरूम है, ये तुम्हारा बेड है, और इधर साइड पे दीवार पर एक खिड़की है जो कि बाहर मेन रोड दिखाती है। जो मेन रोड पे हमारी लाइट थी, जो स्ट्रीट लाइट थी, वो क्या होती थी ना, वो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होती थी, कभी जलती थी कभी बंद होती थी, ऐसा था उसके साथ सीन। तो मेरी मम्मी उठी, उन्होंने दोबारा से सुनने की कोशिश करी और इस बार उन्होंने खिड़की की तरफ देखा। तो जैसे ही उन्होंने खिड़की की तरफ देखा, उन्हें एक लेडी, एक लड़की या फिर एक औरत खिड़की के सामने से जाती हुई दिखी। According to her it was a complete black shadow and वो बस उसे देखती रही। तो पहले तो मेरी मम्मी ऑब्वियस सी बात है डर गई थी, लेकिन फिर उन्होंने थोड़ी सी हिम्मत जुटाई और वो बेड से नीचे बहुत ही ज़्यादा धीरे से उतरी। वो धीरे से बाहर मेन डोर की तरफ गई क्योंकि वहाँ पे भी एक खिड़की थी, और उन्होंने दोबारा बाहर देखने की कोशिश करी। Now again you have to imagine it, पर ये बेडरूम है और ये हमारा अगर मेन डोर है तो यहाँ पे एक बहुत छोटा सा गैप है जहाँ पे खिड़की है। तो मेरी मम्मी यहाँ से गई, वो लेडीज़ को देख रही है, देख रही है, देख रही है। जैसे ही वो यहाँ पे पहुंची और जैसे ही खिड़की आई, वहाँ से कोई लड़की नहीं आई। फिर मेरी मम्मी मेन डोर में जाने के बजाय खिड़की पे गई। उन्होंने इधर उधर देखा, बाहर की साइड पे मेन डोर पे भी देखा, पर वहाँ पे कोई भी नहीं था। और फिर मेरी मम्मी बहुत ही ज़्यादा डर गई थी। I don't remember उसके बाद क्या हुआ कि वो हमें रात में उठाने आई या फिर नहीं आई, but I remember this thing कि उन्होंने मुझे सुबह ये पूरी कहानी बताई थी, शायद से मेरे भाई को रात में बताई थी। तो उन्होंने मेरे भाई को ये कहानी शायद से पूरी रात में बताई थी और मुझे उठाया नहीं था रात में। तो मुझे ये कहानी के बारे में सुबह पता चला कि उनके साथ क्या हुआ है। So again I was being cynical, मुझे लगा कि मेरी मम्मी को सिर्फ सपना आया होगा, उन्होंने ऐसे ही देखा होगा, राइट। तो मैंने इस पूरी बात को भूल गया। फिर कुछ महीने बीते, मेरी मम्मी वापस गांव चले गई मेरे पापा के साथ, और अब मैं और मेरा भाई वहाँ रह रहे थे। तो कुछ महीने बाद क्या हुआ कि जो यहाँ के ओनर थे, उनके जो बेटे थे, उन्होंने हमें कॉल करा। उन्हें घर से कुछ सामान चाहिए था, तो उन्होंने हमें कहा था कि तुम ये वाला सामान सेपरेटली ऊपर रख दो और अपना सामान जहाँ पे तुम्हारा है वहाँ पे ही रहने दो। They were very nice about it, so I didn't really have any complaint. तो मैंने उनका सामान ऊपर रख दिया। पर उसी शाम को जब उनका कॉल आया था, उसी शाम को मैं उस कॉलोनी में एक अंकल से मिला। वो अंकल मुझसे पूछते रहे कि तुम यहाँ पे कब से रह रहे हो, ये सो वो so, right, just normal thing, just trying to small talk. फिर उन्होंने मुझे बताया कि बेटा तुम्हें यहाँ डर नहीं लगता? सो I was like कि नहीं, मुझे तो नहीं लगता यहाँ डर, क्यों, क्या हो गया? So then he told me the whole story of this house. अब इस घर की कहानी ये है कि यहाँ पर जो हमारे ओनर थे, जिन्होंने एक्चुअल में घर बनवाया था, उन अंकल ने ये घर अपनी बीवी के लिए बनवाया था। उन्होंने ये घर अपनी बीवी के लिए बनवाया था और वो दोनों हस्बैंड एंड वाइफ इस घर में रहते थे। एट that time उनका कोई बच्चा नहीं था, नई नई शादी हुई थी, so they were just starting their you know family. तो फिर उनके बच्चे हुए, दोनों बेटे। I think they had a daughter also but I don't remember correctly, ठीक है। So they had kids, I mean वो दोनों बड़े हुए, स्कूल जाने लगे। तो अब अंकल तो जॉब पे रहते थे और बच्चे स्कूल जाते थे। तो उन उस घर की जो आंटी थी, ठीक है, जो उनकी वाइफ थी, वो घर में काफ़ी ज़्यादा अकेले रहने लग गई थी। तो वो क्या करती थी कि वो बहुत ज़्यादा टाइम, अपना बहुत ज़्यादा समय ऊपर छत में बिताती थी। तो रिमेंबर दिस थिंग, मैंने कहा था कि बेडरूम के बगल में एक डोर है बाहर जाने के लिए, उसी के बगल में हमारी खिड़की खिड़की बोल रहा हूँ मैं, सीढ़ी है ऊपर जाने के लिए, छत में जाने के लिए। तो वो यहाँ से ऊपर जाती, छत में घूमती इधर उधर, आस पड़ोस से बात करती और फिर वापस आती। तो वो दिन में अपना काम करना, बच्चों का देखभाल करना, उनके लिए खाना बनाना, अपने हस्बैंड के लिए खाना बनाना, जो भी था उनका काम। उसके बाद वो शाम को या फिर दिन में कभी खिड़की खिड़की बोल रहा हूँ मैं, छत में चले जाती थी। लेकिन एक दिन क्या हुआ कि वो छत से नीचे आ रही थी और ये जो सीढ़ियाँ हैं ये बहुत ही ज़्यादा स्टीप हैं। तो वो जब छत से नीचे आ रही थी तो उनका पैर इस सीढ़ी में नीचे पड़ा और पता नहीं कैसे वो इस सीढ़ी से फिसल गई and she fell head first. क्या होता है कि सीढ़ी इतनी भी ज़्यादा बड़ी नहीं थी कि आदमी मर जाए, ठीक है, इतनी ज़्यादा बड़ी भी नहीं थी या फिर इतनी ज़्यादा हाइट पे भी नहीं थी कि आदमी मर जाए। So she had a very good chance of surviving, पर ऐसा नहीं हुआ। What happened is कि ये सीढ़ी इतनी स्लोप में होने की जगह इतनी ज़्यादा स्लोप में, इट्स वेरी स्टीप, चढ़ने में ही ना आदमी की सांस फूल जाती थी उस सीढ़ी में। So it was that steep, ठीक है। सो जब वो गिरी, उनका सर पहले गया और सीढ़ी के एकदम एंड में ही जो हमारा पासवे था हमारे कमरे में जाने के लिए बाहर वाले बेडरूम से, वो बहुत ही नैरो है। इतना नैरो कि अगर आदमी यहाँ सीढ़ी से नीचे पैर रखेगा तो उसकी बॉडी सामने वाली दीवार से टच होती थी, इतना नैरो था वहाँ का पाथवे। तो जब वो सीढ़ी से गिरी, उनका sir, I just heard something, oh my God that scared me. So जब वो सीढ़ी से नीचे गिरी, उनका सर इस दीवार पे लगा और वो वहीं पे मर गई। और मरने के बाद वो वहीं पे पड़ी रही जब तक उनके बच्चे घर नहीं आए। I think so, because I don't remember this correctly, ये बहुत ज़्यादा पहले टाइम की बात है। सो आई थिंक सो सबसे पहले उनके बच्चों को ही पता चला था एंड बच्चे भी कुछ नहीं कर पाए उस टाइम पर। उन्होंने आस पड़ोस में लोगों को बुलाया पर वो भी ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए, ठीक है, क्योंकि at that point she was unalive. फिर शाम को अंकल घर वापस आए and you know just the normal thing जो भी मरने के बाद होता है। So yeah a very young set of kids, they lost their, I'm not kidding, I'm hearing voices. Again, coming back to the story, a very young set of kids and a husband, they lost their mother and a wife also, right? पर उसके बाद क्या हुआ, there like कुछ महीने बीतने के बाद वहाँ पे उस घर में अजीब सी चीज़ें होने लगी। Not specifically to the people who are living there, but like उस घर के आसपास। सो, जैसे मैंने तुम्हें कहा था स्टार्टिंग में, तुम्हें याद होगा कि हमारे जो मेन स्ट्रीट थी, जो रोड थी, उसमें जो स्ट्रीट लाइट थी वो बहुत ज़्यादा फ्लिकर होती थी, ठीक है। ये स्ट्रीट लाइट बहुत ही ज़्यादा टाइम से थी वहाँ पे। सो जो ये पोल था वो बहुत ज़्यादा टाइम से था, तो ऑब्वियस सी बात है कि इतने ज़्यादा सालों में वहाँ पे कभी ना कभी उन्होंने लाइट चेंज करी ही होगी, लेकिन शुरुआत से लेके अभी तक वो लाइट हमेशा फ्लिकर होती ही है। Could be a coincidence, I completely understand this thing. लेकिन एक चीज़ मैंने भी उस घर में महसूस करी थी। एक बार क्या हुआ, मैं उस घर में बहुत ज़्यादा टाइम अकेले भी रहा हूँ, कभी कभी मेरे पेरेंट्स आते जाते रहते थे या मेरा भाई आता जाता रहता था गाँव से, राइट। पर मैं ज़्यादातर टाइम उस घर में अकेले ही रहा हूँ। सो एक बार क्या हुआ, मैं घर में अकेला सो रहा था। Now this house is very big for one person. So मैं उस घर में अकेला सो रहा था और मैंने मेरी खिड़की के पीछे से जो लाइक it's not a जंगल, पर वहाँ पे बहुत सारे पेड़ है, तो मैंने वहाँ एक आवाज़ सुनी। I didn't really mind this thing क्योंकि मैं आई थिंक सो मैं फ़ोन पे था या मैं कुछ तो सुन रहा था एयरफोन में, but it was clear enough कि मैं सुन पा रहा था किसी चीज़ को, ठीक है। नॉर्मली मैं कैसे सोता हूँ कि I listen to podcast, तो मैं पॉडकास्ट सुनते सुनते सो जाता हूँ, तो बहुत ज़्यादा कम वॉल्यूम पे रहता है, तो उस वॉल्यूम के ऊपर भी वो सुनाई दे रही थी मुझे आवाज़, ठीक है। तो पहली बार हुआ मैंने नहीं देखा, दूसरी बार हुआ मैंने नहीं देखा, तीसरी बार क्या हुआ कि the sound in my head, right, like मैं अपने दिमाग में ये बोल रहा था कि पेड़ की आवाज़ है, हवा चल रही है, पेड़ की आवाज़ है, राइट। तो in my head I was like okay पेड़ की आवाज़ है, लेकिन जो थर्ड टाइम में जो आवाज़ आई थी वो पेड़ वाली नहीं थी। तो क्या हुआ, मैं खड़ा उठा, मैंने अपने पैर अपने बेड से नीचे करे और मैंने पर्दा खिसकाया, ठीक है, देखने के लिए खिड़की से बाहर कि क्या है। सो, मैं ध्यान से देखता रहा, देखता रहा, देखता रहा, तो पेड़ हिल ही नहीं रहा था, like literally there was nothing. तो फिर मैंने अपने दिमाग में अपने आप को बोला कि कोई जानवर होगा वहाँ पे, शायद से हो सकता है कि, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे चूहे घूमते थे, तो मुझे लगा कि शायद से कोई चूहा होगा, ऐसा कुछ है, ठीक है। सो आई वाज लाइक ठीक है चूहा होगा। मैं खिड़की बंद करने वाला था, तो मैंने जैसी खिड़की बंद करी, ठीक है, it was like this material, इस मटेरियल की खिड़की थी वो, इट वाजंट ट्रांसलूसेंट, ठीक है, बहुत ज़्यादा थिक थी। सो, उस खिड़की के थ्रू मैंने दो आंख देखी, like bright kind of. So पहले तो मैं एक सेकंड के लिए डरा, मैं सच में डर गया था, like it was actually scary, ठीक है। I don't know how to express that thing, but होता है ना कि एकदम से जब बॉडी कांप जाती है, अंदर से धक्का लगता है बॉडी में, so it was like that, ठीक है। पर एक सेकंड के सीधा बाद मैंने कहा अगर मैं अभी नहीं देखूंगा तो मुझे पता ही नहीं चलेगा क्या होगा, मैं रात भर डरता रहूँगा। तो मैंने सीधा खिड़की मतलब कि पर्दा अपना हटाया। So I saw that there were three cats sitting there, तीन बिल्लियाँ, और उनमें से एक बीच वाली की आंखें ग्लो हो रही थी। Now to rationalise this thing, yes उस जगह पे पोल की लाइट पड़ती है तो ऑब्वियसली उस बिल्ली की आंखें चमक रही होंगी, लेकिन बाकी दो बिल्लियों की आंखें क्यों नहीं चमक रही थी? एंड अगेन ऐसा नहीं था कि मैंने पर्दा बंद करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगाया होगा, इट वाज इंस्टेंटेनियस। तो बिल्लियाँ वहाँ पे इतनी जल्दी कैसे आई? सो, जब मैं सुबह उठा, मैंने इस चीज़ पर रिसर्च करा and there is something related to like dead people And cats. I don't exactly know what that thing is, but I think uh, अगर तुम्हें पता है तो तुम मुझे बता सकते हो। So that was the story of my haunted house. I think at this point I have like three or four more horror stories जो मेरे साथ हुई थी, पर उसके बाद I am all done for. So yeah keep on sending me your stories guys, and sorry मैंने इस हफ्ते आप लोग का स्लॉट ले लिया है, but I really wanted to tell this story. And with that yeah thank you so much for watching this video with me, and I will see you very very soon. Bye bye.